भदोही की आवाज, जनता का विश्वास, आकास भूमिन्यूज, हर खबर पर हमारी नजर गूजने से भकतों के चहरे पर राणक लौट आई है, लागडाउन के दउरान लगभक, मंदिर सौ दिन तक बंद रहा यात्रियों के न आने से तिर्थाटन व परेटन व्यवसाय ठप था लेकिन अब कपाट खुलने के बाद यहां के लोगों के अच्छे दिन लोटने लगे हैं भक्तों को थर्मल स्कैनिंग के बाद ही मंदिर में प्रवेश करने दिया जा रहा है मास्क पहनने वह दस वर्ष से कम उम्र के बच्चो बुजर्गों वह गर्वती महिलाओं को मंदिर के बाहर ही रोक दिया गया दरसनार्थियों के साथ ही ड्यूटी पर लगे पुलिस कर्मियों वह श्रीविंद्य पंडा समाच की और से ड्यूटी पर लगे लोगों की थर्मल स्क समाच के पूर्व अध्यक्ष धर्मेंद्र पांडे ने दाड़ी वब बाल तब तक न कटवाने की मनत मांगी थी जब तक मंदिर न खुल जाए सोंवार को मंदिर के कपाट खुले तो पूर्व अध्यक्ष ने मंदिर परिसर में मुंदन कराया इस दोरान पंडा समाच के अध्यक्ष पंकस दिवेदी सहित अन्य पदादिकारी मौजूद रहे स्थाने दुकानदारों ने बताया कि अभी दर्शन करने वालों की संख्या कम है लेकिन दो तीन दिन में दर्शनार्थी बढ़ जाएंगे वहीं मिरजापुर गैपुरा छेतर के सीतला धाम विजयपुर में आसाड माह के आखरी सुमवार को सरदालों ने पहुच कर माह सीतला का दर्शन पूजन किया आसाड और सावन महीने में मिला लगा रहता था वहीं इस बार कोरोना महमारी के चलते मिला तो नहीं लगा और भक्तों की भीड में काफी कमी देखी गए हाला कि तमाम भक्तों ने सारी रिक दूरी का पालन करते हुए मास्क लगा कर दर्शन पूजन क्या दूसरी तरफ मिरजापुर के हलिया विकास खंड में स्थेत सेटी नदी के किनारे मास हीतला के गरबडा धाम का कपाट नहीं ख दर्शन करने पहुचे भक्तों को द्वच का दर्शन कर लोटना पड़ा गरबडा धाम में दर्शन करने पहुचे भक्तों में सोशल डिस्टेंसिंग वर मास्क की कमी दिखी जनपत मिरजापुर से चीफ एडिटर स्क मिस्रा की स्पेशल रिपोर्ट